नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं भरने जा रही हूँ लाल मिर्ची, जिसे आप साल भर, दो साल, तीन साल स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए मैं आगे प्रोसेस स्टार्ट करती हूँ। उसके लिए मैंने तीन के जी लाल मिर्ची ले रखी हूँ और इसको अब मैं धूप में फैला दूँगी। इसे हमें लगातार तीन दिन फैलाना है धूप में, यानी धूप दिखानी है। और धूप जाने से पहले इसे हमें उठा लेना है। और ये कुछ मसाले देख लेते हैं। सौंफ, मेथी, अजवाइन, जीरा, बारीक वाली राई और मंगरेल, इन सभी को हम भूनेंगे। और ये मैंने काली वाली राई ले रखी हूँ और हींग ले रखी हूँ, हींग भी मैं भूनूँगी। और ये जो राई है इसको मैंने सील पे दरदरा सा पीस के इसको मैंने सूप से फटक के साफ़ कर ली हूँ। और अब इसे मैं भून लेती हूँ मसालों को। तो पहले मैं मेथी डाल रही हूँ तवे पे और इसको मैं चलाते हुए भूनूँगी। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका नमी चली जाए और इसमें सौंधापन आ जाए, बस इतना ही हमें चाहिए। इसको हम बराबर चला चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे पकड़ लेगा एक साइड। और मैं इसे चलाते हुए भून लेती हूँ। और इसको मैंने भून ली है, अब मैं उसे उतार लेती हूँ। और ये जो बारीक वाली राई है इसको भी मैं बहुत ही ज़रा सा भूनूँगी और इसको भी उतार लेती हूँ तवे पर से। अब इस पर मैं हींग डाल करके इसको भी भून लेती हूँ। इसी तरीके से मैं सभी मसालों को भून के तैयार कर लेती हूँ। और आप देख सकते हैं मैंने सभी मसालों को तैयार कर ली हूँ। अब इस पर इसको चाहे आप सिलबट्टे पे से पीस लें या मिक्सी में पीस लें, आपको जैसा आसान लगे। बशर्ते सिलबट्टे का मसाला पीसा हुआ ज़्यादा टेस्टी होता, और मैं सिलबट्टे पर ही पीसूँगी। और ये जो अमचूर पाउडर है जो मैं मार्केट से लाई हूँ एक के जी इसमें डालने के लिए, इसको मैं धूप में फैला लूँगी एक दिन के लिए, जिससे इसकी नमी ख़त्म हो जाए, क्योंकि मार्केट में जो जो आता है वो थोड़े नमी होते हैं। तो इसको मैंने एक दिन के लिए धूप में डाल दी थी। अब ये सूख चुका, आप देख सकते हैं बिल्कुल भरभरा सा हो गया है। और अब इसमें मैं मसाले यानी मसालों को मिला लेती हूँ। और इसमें अब मैं राई जो डाल दूँगी। और इसको अब मैं मिला लेती हूँ। और इसमें मैं ढाई सौ ग्राम नमक डाल दे रही हूँ और इसे मैं मिला लूँगी।
और ये मैंने एक गिलास सरसों का तेल ले रखी हूँ। ये 500 मिलीलीटर है। और इसको मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके मिला लेती हूँ। और जो बचा हुआ तेल है, वो भी मैं इसमें अब डाल दूँगी। और डाल करके अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। आप देख सकते हैं। और मिर्ची जो है, अब इसको मैं कपड़े से पोंछ करके, साफ़ कपड़े से और फिर हाथ थैलियों से रगड़ते हुए इसकी जो डंठी है मैं निकाल लूँगी। या कहो तो आप ढेपी भी समझ सकते हैं। इसको निकालने के बाद इसको बहुत ही आराम से निकालना है, नहीं तो ज़्यादा फट जाती है तो यही मसाला गिरता है फिर तेल में, तो वैसा हमें नहीं चाहिए। और अब इसके बीज जो है मैं झाड़ लेती हूँ। आप चाहे तो इसी मसाले में निकाल सकते हैं या चाहे तो किसी और अलग निकाल सकते हैं। और हाँ, आप इसमें ज़रूर चार चम्मच कुटा हुआ मिर्चा ज़रूर डालिएगा। मैं इसमें लाल मिर्चा नहीं डाली हूँ, क्योंकि जो मेरे पास पुराना वाला तेल है उसमें मिर्चा जो मैंने डाली थी वो पहले से तेल जो तीखा है इसलिए मैंने नहीं डाली, आप ज़रूर डालिएगा। और इसी तरीके से मैं दूसरा वाला भी मिर्चा इसी तरीके से निकाल लूँगी। और फिर मैं निकाल करके मैं दिखाती हूँ। जो बीज वाले लच्छे हैं उनको ज़रूर आप निकालिएगा उसमें से। और मैं इसी तरीके से झाड़ते हुए इसके बीज निकाल लूँगी। अब मैं इसको भर लेती हूँ। शुरू में थोड़े आराम से भरिएगा, जब थोड़े मसाले मिर्चे में हो जाए फिर उसके बाद आप जल्दी जल्दी भर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं आपको एक दो भर के दिखा देती हूँ।
और आप देख सकते हैं मिर्चा जो है भर चुका है। अब इसको मैं दबा देती हूँ अच्छी तरह से, जिससे इसका मसाला अंदर से गिरे ना जब मैं तेल में डालूँ। इसी तरीके से मैं सभी मिर्ची को भर के तैयार कर लूँगी। और अब इसे भी मैं दबा देती हूँ। जिससे बच्चे कलर करते हैं, कुछ जो होती है उसी से मैं मिर्चा भर रही हूँ। और आप देख सकते हैं सभी मिर्ची को मैंने भर के तैयार कर ली हूँ। अब इसे मैं दो दिन धूप में दिखाऊँगी। और एक दिन हो चुका है, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है। और दूसरे दिन का आप कलर देख सकते हैं। बस हमें बस इतना ही चाहिए। और ये देख सकते हैं पिछली बार का हमारा मिर्चा है जो हमने भर के रखे थे। आपको मैं एक तोड़ के दिखा देती हूँ। इसमें के मसाले बिल्कुल भी नहीं गिरे हैं, बिल्कुल भरे हैं, आप देख सकते हैं नज़दीक से। और एक लीटर मैंने तेल रख दी थी कढ़ाई में गर्म होने के लिए। तेल जो है गर्म हो चुके हैं। अब ये ठंडा होने के बाद तो मैं उसमें मिर्ची में डालूँगी। और ये जो पिछली बार का तेल है उसी से मैंने मिर्ची को इसमें डीप करके सभी मिर्ची में भरते हुए मैं जार में रख लूँगी। और जो बाकी बचेगा मैं इस जार में डाल दूँगी। और देख सकते हैं मैंने सभी मिर्ची को भरते हुए यानी डीप करते हुए मैं जार में रख दी हूँ। और बाकी बचे हुए तेल भी मैं इसमें डाल दी हूँ। और इस बार का जो तेल है वो ठंडा हो चुका है। अब इसको भी मैं इसमें ऊपर से डाल दूँगी। आप चाहें तो इसको ऊपर तक भर के डाल सकते हैं, आ, या तो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर ऊपर तक रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। इसको मैं एक दिन धूप में और दिखा करके फिर इसको हमेशा के लिए रख दूँगी। इसको साफ़ कपड़ा बांध करके। अगर आपको ये recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक सब्सक्राइब कीजिए।